हलो स्टुडेंट्स क्लाश 10 चेप्टर 7 कोडिन जोमेट्री एक्ससाइज हम कर चुके हैं 7.1, 7.2 अब हम एक्जामफल 7 करने जा रहे हैं तो इसका जो एक्जामफल 7 है उससे अच्छे तरीके से देखिए इसमें क्या रिखा है इन वाइट रेशो रेशो पूछा गया है the point minus 4, 6 divide the line segment joining the points points कौन-कौन से हैं points हैं आपके पास एक तो है minus 6 और 10 और दूसरा भी point है आपके पास 3, minus 1 इसको कौन डिवाइट कर रहा है minus 4, 6 यह डिवाइट कर रहा है किस रेशो में डिवाइट कर रहा है तो क्या निकालना है आपको रेशो है तो रेशो रिक्वाइट है तो रेशो यहाँ पक पॉष्चन मार के आप यहाँ पक रेशो जब आमने नहीं दिया होता है तो आमने कहां क्या लेते हैं के रेशो बन के रेशो बन तो यहां पर आप अपने, इसे x1, y1, x2, y2, have you got it? और इसको आप क्या लेती है, x और y, जो 20 का कॉइंट होता है, उसे x, y, यह रेलो पी दे दिया, इसको पी दे दिया, ठीक है? आप इसमें क्या आएगा? यह m बन का काम करेगा, और यह m बन काम करेगा, जहां की रेशो की बन काम करने चाहिए? आपको बोलो, दियो की बन कि बात हो तो क्या अप्लय करने चाहिए? सेक्शन फ самые, तो यहां पर कुआँसा फैसक्शन फर्मुला, तो सेक्शन फर्मुला टो सेक्शन फर्मुला लियो है क्या क्या लगीगा, x equal to x1, यह, क्या लगाएंगी? M1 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 X2 M2 X1 और मीचे M1 प्लेस M2 यह यूद करो आप तो जिसे यूद करेंगे तो देखें फिर आप क्या आप रजिटी करता है X कितना है आपके पास? माइनस 4 क्या है बोलो? माइनस 4 X कितना है? माइनस 4 M1 X2 तो K का मंटिटाइट X3 से होगा तो 3 K प्लस क्या आएगा? M2 X1 तो 1 का मंटिटाइग गाराइग के फ्लैस और मीचे क्या आएगा? बोलिये अब इसका क्रास मंटिटाइग और ध्यान से देखें ध्यान से इदा माइनस 4 का K से माइनस 4 के और प्लस मत से होगा तो माइनस को 3K के माइनस का 6 हो जाएगा दिखाएं आपर होनी चाहिए अगर आपको में सीखना है तो अब आपका 3K अब इधर 4 के इधर जाएगा पॉजिटिव हो गया माइनस 4 इससे इधर ले आप प्लस का 6 हो गया सिखने से पोर गया 2, 7K, K is equal to 2 upon 7 तो क्या रेसों आया 2 रेसों सेविन आजा आपको रेसों पूछा गया था, रेसों आगया य से निकालोगे तब भी यही आएगा, य से क्या आएगा, य का फादूला क्या होगा M1, Y2, M2, Y1, M1 प्लस M2, M1, K और माइनस 8 बाइनस 8 के डारेक्ट रिकर है, मल्टिक्टाइल करके M2, 1, M2 कितना है मोरो, M2, 1 है, M2, Y1, 1 इंटो 10, 10 कर दो सीरे, K प्लस 1, Y कितना है आपके पास, 6 ये 6, माइनस 8 K, प्लस 10, और ये कितना आएगा, K प्लस 1, वास मल्टिक्टाइगा रो, 6 K प्लस 6, 6 कैसे नहीं मल्टिक्टाइग को बंसे भी होगा, माइनस 8 K प्लस 10, अब ये माइनस का एक तर लेगाओ, 6K 8K 10-6 यह कितना आगया 14K और यह कितना आया 4 यहां से आया 4 अपन 14 कटके 2 अपन से बिना आजागा तो सैम्रेश वारा है साइड ऐसा पूशन सैम्रेश में हम ले एक्सराइब में भी दिया है तो अब आप मूँप पर देहें एक्जामपल 8 की तरह एक्जामपल 8 फाइंदब वार्ट वार्न ओपेशन फेपलड वर्ट जामपल फेशन 2 की तो सैम्रेश पार्स और कांज player कि यह आपका वार्ट ईजराइब ज़ाए यह है आपका 2,ts2 आर भी कितना है कि minus 7 और 4 कि over deposit तो trisect के लिए दो points क्या लेने पड़ेगे न, इसको नाम नहीं दिये, तो इसको P रेलो, इसको Q रेलो, तो इसने क्या निकालना है, हाट दा coordinates of the points of trisection, तो हमें यहाँ पर coordinates निकालने, इसके coordinates निकालने है, P और C, इसको आप क्या लेंगे, बोलो, X1, Y1, इसको क्या लेंगे, X2, Y2, और P के coordinates समने क्या लेंगे, X गौर पार, समझ में आ रहा है कि यहाँ से देखो, रेस तो नहीं दिया, लिकित दिमाग दिया है, इधर एक पार्ट है, और इधर कितने पार्ट है, और P के लिए रेसो क्या आएगा, बर रेसो 2, तो यह किसका काम करेगा, M1 का, और यह किसका कारेगा, L2 का, तो जब भी रेसो की बात आजाती है, तो क्या apply करते हैं, section formula, तो section formula लगाने, section formula, तो section formula यूज करो, वो क्या कहता है, x is equal to m1, x2, m2, x1 upon m1 plus m2, have you got it, x निकालना है आपको, m1, cross multiply करो, तो कितना आएगा, 1 into x2 कितना है, minus saving, plus m2, cross multiply, m2, x1, m2 2 है, x1 by 2 है, 2 into 2, m1 plus m2, m1 plus m2 क्या है बोलो, 1 plus 2, 1 plus 2, minus saving का बन से minus saving multiply है, 4, और यहापर 3 आगया, x is equal to, minus saving plus 4, minus का 3, और 3 है कर गया, तो minus 1 आगया, x कितना आगया, minus 1 आगया, अब हम क्या निकालनेगे, y निकालनेगे, तो y is equal to formula, m1, y2, m2, y1, m1 plus m2, यह आपका formula आगया, तो अब y निकालना है, तो y is equal to, m1 by 2, m1 by 2, m1 by 2, y2 4 है कि नहीं, तो 1 into 4, plus m2 by 1, m2 कितना है, 2, y1 minus 3, तो यह आजाएगा 2 into minus 2, m1 plus m2, 1 plus 2, अब इसे solve करेंगे, 4 बंजा 4, यह minus का 4, upon 3, तो y is equal to 0 upon 3, तो अभी अभी पी क्या आया, बोलो, पी क्या आया, minus 1 और 0, have you got it, यह पी आगया, अब आखे देखो यहाँ पर, यह point P है, और यह B कितना था आपका, minus 7 और 4, यह P है, यह आपका P point है, और यहाँ पर क्या है, आपका Q, तो Q midpoint होगा की नहीं होगा, Q midpoint होगा, तो therefore, Q is the midpoint, Q is the midpoint, M becomes the midpoint of P, B, तो midpoint कैसे मिका आनेगे, X equal to, X1 plus X2 upon 2, यह रिख लेगा, इसके coordinate होगे, X और Y एडिया, इसको X1, Y1, और इसको X2, Y2, तो X1 plus X2 क्या आएगा, minus 1, minus 7, minus है तो minus लगेगा, ना, minus 8 upon 2, कटके minus 4, Y क्या आएगा, Y1 plus Y2 upon 2, Y1 कितना है, 0, Y2 कितना है, 4 upon 2, 4 upon 2, 2, तो क्योंके coordinates क्या आएगा जी, X, Y, और यह कितना है जी, यह आएगा, आपका minus 4 और 2, और एक point था, आपका P, यह भी X और Y था, तो X की value अपर क्या आएथी जी, minus 1, और यहाँ पर Y की value क्या आएथी, 0, तो यह आपके required points आए, P, Q, जो आपको A, B को trisect कर रहे हैं, तो 3 equal parts में divide कर रहे, अब हम move करते हैं, एक्जांबल 9 की तरह, एक्जांपल 9, find the ratio, क्या निकालना है, ratio, in which Y axis divide the line segment, joining the points, 5, minus 6 and minus, comma minus 4, 2 points हैं, आपके पास, नाम दिये हैं, A और B रेलो इसके नाम नहीं दिये, और coordinates तो दिये हैं, 5, minus 6, दूसरा क्या है, minus 1, minus 4, यह कौन divide कर रहा हैं, Y axis कौन कर रहा है, तो यह divide हो गया, कौन divide कर रहा हैं बोलो, Y axis, तो Y axis के coordinate क्या होते हैं, 0,Y, 0,Y, अरे Y axis पे चलोगे ना, तो Y axis ही होता ना, खड़े हुआ, तो इस कॉलम पे चलेंगे ना, vertically, तो वहाँ पर X coordinate 0 होगा, तो coordinates 0, Y होगा, यह बास समन्ना आगे, इसको क्या रहा हैं, बोलो, X 1, Y 1, इसको X 2, Y 2, क्या पुछा है, रेसो, क्या पुछा है इसमें, बोलो, रेसो, तो रेसो यहां पर question मारके, हमने कहां, जब धी रेसो कुछा जाए, तो क्या रेना, यह रेसो, बोल लेना, बोला था, तो एक M बन का का काम करेगा, किसका का काम करेगा, किसका काम करेगा, कि को स्कून फॉर्मुला ही हुज होगा, section formula, तो ध्यां से बेखेए, बोल पर, section formula, तो section formula जब धी रेसो होगा, अपॉन M1 प्लस है Have you got it? समझना आगया? X यहां कितना है बोलो? X कितना है? 0 M1 के X2 माइनस 1 तो K का माइनस 1 से मल्टिटा है होगा होगा कि नहीं होगा? K2 माइनस 1 होगा प्लस M2 X1 M1 M2 1 है X1 5 है और नीचे क्या आएगा? K1 प्लस 1 आएगा यहां थे क्लियर एजीट कि नहीं है K1 प्लस 1 यहां क्लियर क्लियर क्लिटा है करोगी 0 से 0 आएगा और यह माइनस K आएगा K1 प्लस 5 आएगा Have you got it? इसी इधर ले आओ पोजिटिव तो K1 प्लस 5 K कितना आगया? 5 तो इसका जो रिक्वाइड रेषो है को कितना आएगा? रिक्वाइड रेषो रेषो को तुछा जाएगा तो 5 रेषो बन आएगा ना? यह रेषो आएगा इसका यह इसका क्लिया है बोलो? रेषो अगर हुनोंने कहां कि Y भी निकालो तो अल्सु फैंट दा यह रेषो तो Y2 कल्टू क्या आएगा? M1, Y2, M2, Y1, M1 प्लस M2 Y कितना है? अनौन रेके नहीं? M1 अच्छा स्वारी, इसे यूज करने कि यहां पर ज़रूरत नहीं है यहां पर Y निकालना है अच्छा, ठीक है M1, Y2, M1, Y2 करो फार्मलाइगी करो M1, Y2 तो K इंटू माइनस 4 M2 बने? बने तो 1 इंटू माइनस 6 अपॉन क्या आएगा? K plus 1 Have you got it? यह कितना आया? माइनस 4 के माइनस 6 K plus 1 अच्छा, ब्रदर के की वैल्यू 5 आपको पूटका सकते हो नहीं? यह कितना पूटका सकते हो? 5 5 तो माइनस 4 इंटू 5 माइनस 6 5 plus 1 यह आजाएगा माइनस 20 माइनस 6 अपॉन 6 यह आया? तो यह उकल टू माइनस 26 अपॉन 6 पूटका सकते हो यह 13 आएगा तो माइनस 13 अपॉन 3 वाई के वैल्यू कितनी आनी बोलो? अगर पूटका सकते हो जाए एक्जामियों तो छोड़के थोड़ी आना है आपको इससे सॉल कर दे रहा है? आपने क्या फैंड आउट कर लिया? रेशो भी कर लिया? और बाई दी अब हम मूग करते हैं एक्जाम्पल 10 की तरह एक्जाम्पल 9 की तरह मूग करेंगे? तो 9 तो हो यह 10 की तरह 10 में क्या है? इप दप पॉइंट्स A, B, C, D क्यां लिए है आपको पारेलोगराम तो पैल ग्राम यह बना दो आप यह बना लो कि सेव बना लो यहाँ पर और सही लिगना है कि यहाँ пास यहां All Country men यहां C ल liksom reply इन मानी जँव हो लिएव Our Country लिएख वहां करो看 judging these shapes यह क्या है आपका P.3, अब यह पहले लोग्राम इवन है, यह पहले लोग्राम है, तो find the value of P, मुश्चरमाद क्या हो लोग, P है, तो जब पहले लोग्राम दिया हो, और उसमें कोई यह कोडिनेट अन्नोन हो, तो सीरे आप diagonal की बात तब, तो यहां पर क्या आएगा, यहां प to midpoint of BD, diagonal AC के midpoint, और diagonal BD के midpoint सिर्कोल आएगे, यह हमने properties पढ़ी है न, अब हम इसे solve करेंगे, तो solve करेंगे तो देखी, यहां पर, इसको क्या ले लोग्राम, इसको, इसको ले ले जिए, X1, Y1, इसको X2, Y2, तो यहां formula लगेगा, और ऐसे इसको ले लो, X1, Y1, और इसको क्या ले ले लेंगे, X2, Y2, midpoint of AC, midpoint of formula क्या आएगा, X1 plus X2 upon 2, Y1 plus Y2 upon 2, और इधर आएगे, तब गी वही formula लगेगा, formula तो same है, I hope भी आपको समझने आ रहा होगा, अब इसको value पूट करो, X1 plus X2, A plus B, क्या आएगा, A plus B upon 2, दूसरा, 5 plus 5, 2, 2 plus 3 upon 2, इधर भी तो midpoints आएगे, BD जी बात पर होगे, X1 plus X2, 6 plus 9 upon 2, Y1 plus Y2, 1 plus 4 upon 2, have you got it, is it clear, A plus B upon 2, A आजाएगा 5 by 2, A आजाएगा 15 by 2, A आजाएगा 5 by 2 plus करने से, have you got it, comparing both the sides, coordinate of X and coordinate 5, के वर इसमें एक ही P निकालना हैं हो, हमने एक्सर साइज में किया था, उसमें 2 coordinates निकालने थे, X of Y, तो जिसमें P आता है, उसको compare करों, बस इसी को compare करेंगा न, X coordinate लो, Y को करने से कोई फाइदा है, जोग उसमें P है यहीं नहीं, तो यहाँ पर 8 plus P upon 2 is equal to 15 by 2, cross multiply by 2 उपा जाएगा, तो 2 से 2, cancel हो जाएगा, P is equal to 15 minus 8, P is equal to कितना आगया, 7, तो यहीं तो आप से पूछा गया था, अब उसके जो coordinates D के आगये, वो D के coordinates क्या आगये, P, 3, D के coordinates आगये, 7, 3, यह आपका full and final answer है, आप इस video में हम इन पर समाथ करने हैं, नेक्स वीडियो में remaining जो एक्जाम्पल से बोहन करेंगे, I hope आपको समझ में आया होगा, वीडियो समझ में आया है, तो like करें, share करें, चैनल को subscribe करना न भूलें, Thanks God, Jai Hindia, Bhaarad,